नमस्कार, भारत के पहले mobile news channel metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। Kashmir में बावन दिनों की अशांति के बाद लौटने लगा है अमन चैन। पुलवामा, श्रीनगर के कुछ हिस्सों के अलावा बाकी इलाकों से हटा curfew. तेजी से सामान्य हो रहा है आम जनजीवन। पाकिस्तान में चल पड़ी अलगाववाद की लहर। गिलगिट, पीओके और बलूचिस्तान के बाद अब सिंध में लगे आजादी के नारे। ब्रिटेन में भी बलूच नेताओं ने किया विरोध प्रदर्शन। स्कॉर्पियन डाटा लीक मामले में उच्च स्तरीय जांच समिति गठित। बारीकी से की जाएगी मामले की जांच पड़ताल। स्कॉर्पियन पनडुब्बी बनाने वाली कंपनी ने ऑस्ट्रेलिया के कोर्ट में दायर की याचिका। अरविंद केजरीवाल ने जैन मुनि तरुण सागर से फोन करके मांगी माफी। अपमानजनक बयान देने वाले विशाल ददलानी जैन मुनि से मिलकर मांगेंगे माफी। बीजेपी ने साजिश का लगाया था आरोप। रियो ओलंपिक की पदक वीर महिलाएं बनी खेल रत्न। सिंधु, साक्षी, दीपा और जीतू समेत चार खिलाड़ियों को मिला खेल रत्न अवार्ड। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने किया सम्मानित। Kashmir घाटी में हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकवादी बुरहान वानी के एक मुठभेड़ में मारे जाने के बाद भड़की हिंसा के बावन दिनों के बाद पुलवामा और श्रीनगर के कुछ हिस्सों को छोड़कर बाकी इलाकों से curfew हटा लिया गया है। हालांकि धारा 144 के तहत 10 या इससे अधिक लोगों के गैरकानूनी तरीके से इकट्ठा होने पर पाबंदी जारी रहेगी। राज्य में प्रदर्शनकारियों और सुरक्षा बलों के बीच झड़पों में अब तक करीब 70 लोगों की जानें जा चुकी है, जबकि 11,000 से अधिक जख्मी हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को अपने रेडियो कार्यक्रम मन की बात में Kashmir समस्या का जिक्र करते हुए इसके समाधान के लिए एकता और ममता को मूल मंत्र बनाया। प्रधानमंत्री ने जोर देकर कहा कि Kashmir में अगर एक भी व्यक्ति की जान जाती है, चाहे वह कोई युवा हो या सुरक्षाकर्मी हो, वह हमारा, हमारे देश का नुकसान है। भारत की स्कॉर्पियन क्लास पनडुब्बी डाटा लीक मामले का और झोड़ ढूंढने की कोशिश में जुटी फ्रांसीसी कंपनी डीसीएनएस इस मामले में अब कोर्ट जाने की तैयारी में है। डीसीएनएस ऑस्ट्रेलियाई पब्लिशर द ऑस्ट्रेलियन को इससे जुड़े अन्य गोपनीय दस्तावेजों को प्रकाशित करने से रोकने की कोशिश में है, क्योंकि इससे उसके ग्राहक भारतीय नौसेना को सीधा नुकसान पहुंचेगा। डीसीएनएस कंपनी आज ऑस्ट्रेलिया की New South Wales Supreme Court से निषेधाज्ञा पत्र फाइल करने जा रही है, जिससे वह द ऑस्ट्रेलियन को मुंबई के मझगांव डॉक में बन रही स्कॉर्पियन पनडुब्बियों से जुड़े किसी अन्य दस्तावेज जिसे भारत के हितों को नुकसान पहुंचता हो, को छापने से रोक सके। अरविंद केजरीवाल ने जैन मुनि तरुण सागर से फोन करके माफी मांगी है। विशाल ददलानी भी मुनि से मुलाकात करके माफी मांगेंगे। उधर विशाल ददलानी ने जैन मुनि तरुण सागर को लेकर किए गए विवादित ट्वीट को बीजेपी सांसद मनोज तिवारी ने सोची समझी साजिश करार दिया है। मनोज तिवारी ने आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल पर साजिश का आरोप लगाया है। इस संबंध में उन्होंने गृह मंत्री राजनाथ सिंह को चिट्ठी लिखकर पूरे मामले में कार्रवाई करने की मांग की है।
सांसद और गायक मनोज तिवारी ने विशाल ददलानी के ट्वीट को एक दुखद घटना बताते हुए कहा कि केजरीवाल और उनके साथी लगातार देश की धार्मिक भावनाओं से खिलवाड़ कर रहे हैं। मैं समझता हूं कि पूरे देश के धर्म में विश्वास करने वाले लोगों को दुख पहुंचा है। जैन धर्म में आक्रोश है। केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री महेश शर्मा ने भारत आने वाली विदेशी महिलाओं को स्कर्ट नहीं पहनने की सलाह दी है। यही नहीं, उन्होंने इन महिलाओं को रात में अकेले बाहर नहीं निकलने की सलाह भी दी है। हालांकि इसके पीछे वह सुरक्षा कारण बता रहे हैं। पर्यटन मंत्रालय की तरफ से इस बाबत भारत आने वाले विदेशियों को एक एडवाइजरी भी जारी की जाएगी। आगरा में कुछ संवाददाताओं से बात करते हुए महेश शर्मा ने ये बयान दिया। कुछ दिन पहले ही महेश शर्मा के सुरक्षा कर्मियों ने एक हाउसिंग सोसाइटी के तीन गार्डों को पीटा था। गार्डों ने मंत्री की गाड़ी को फ्लैट नंबर पूछने के लिए रोका था, जिसके बाद सुरक्षा कर्मियों ने गार्डों की पिटाई कर दी। पूरी घटना की मीडिया में रिपोर्ट आने के बाद केंद्रीय मंत्री महेश शर्मा ने सफाई दी थी। उन्होंने कहा कि वह अपनी बहन के घर गए थे। उन्होंने कहा कि घटना के बाद मैंने गार्ड से माफी मांगी थी। सरकार संसद के शीतकालीन सत्र को तय समय से पखवाड़ा भर पहले ही बुला सकती है, ताकि जीएसटी से जुड़े विभिन्न समर्थनकारी कानूनों को पारित करवाया जा सके। सरकार जीएसटी को अगले साल एक अप्रैल से कार्यान्वित करना चाहती है। संसद का शीतकालीन सत्र आमतौर पर नवंबर के तीसरे या चौथे हफ्ते में होता है, लेकिन इस साल सरकार इसे त्योहारी सीजन समाप्त होने के तुरंत बाद आहूत करना चाहती है। सरकारी अधिकारी के अनुसार अगर संसद का शीतकालीन सत्र थोड़ा पहले शुरू होता है तो केंद्रीय जीएसटी और एकीकृत जीएसटी विधेयकों को नवंबर या दिसंबर के शुरू में पारित करवाया जा सकेगा। इन विधेयकों के पारित होने से जीएसटी के रास्ते में आने वाली रुकावटें दूर हो जाएंगी। संविधान संशोधन विधेयक को अब तक असम, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, दिल्ली व मध्य प्रदेश सहित आठ राज्य विधानसभाएं मंजूरी दे चुकी है। इसे कानून बनाने के लिए इकतीस में से आधे राज्यों की मंजूरी जरूरी है। उत्तर पश्चिम दिल्ली से बीजेपी सांसद उदित राज ने ओलंपिक में नौ गोल्ड मेडल जीत चुके जमैका के धावक उसेन बोल्ट को लेकर एक ऐसा ट्वीट किया है जिस पर बवाल शुरू हो गया है। उदित राज ने कहा कि बोल्ट गरीब थे और ट्रेनर ने उन्हें दोनों बार बीफ खाने की सलाह दी थी। जब उन्होंने ओलंपिक में नौ गोल्ड मेडल जीते, कांग्रेस और एनसीपी ने इस बयान के लिए बीजेपी सांसद को आड़े हाथों लिया। उनके मुताबिक बीजेपी को खाने पीने की आदतों को लेकर लोगों को नहीं बांटना चाहिए। उन्होंने पूछा कि उदित राज को ये बात कैसे मालूम कि बोल्ट बीफ खाते हैं, क्या वो बोल्ट के बावर्ची थे? उदित राज को ये बयान यूपी चुनाव से पहले आना साबित करता है कि उनकी नजर दलित वोट पर है। रियो ओलंपिक के सिल्वर मेडलिस्ट पीवी सिंधु और महिला कुश्ती में पहली बार ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली साक्षी मलिक, जिमनास्ट दीपा कर्माकर और शूटर जीतू राय को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा गया है।
रियो ओलंपिक में दमदार प्रदर्शन करने वाली देश की तीन महिला खिलाड़ियों को देश के सबसे बड़े खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा शूटर जीतू राय और रियो ओलंपिक में पहली बार हिस्सा लेने वाली भारतीय जिम्नास्ट दीपा कर्माकर को भी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया। पीवी सिंधु रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल लेने वाली पहली भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी बनी। तो भारतीय महिला पहलवान साक्षी मलिक ने भी रियो ओलंपिक में पहली बार ब्रॉन्ज मेडल जीतकर इतिहास रचा। इसके अलावा दीपा कर्माकर रियो में कोई मेडल तो नहीं जीत सकी, लेकिन अपने प्रोडुनोवा गोल्ड के ज़रिए वो फाइनल में पहुँचने वाली पहली भारतीय महिला जिम्नास्ट बनी। दीपा महज कुछ ही अंकों से ब्रॉन्ज मेडल जीतने से चूक गई थी। अयोध्या गोलीकांड पर विवादित बयान से चौतरफा घिरे मुलायम सिंह यादव के बचाव में आज़म खान कूद पड़े हैं। मुलायम के बयान पर सफ़ाई देने के लिए रविवार को आज़म खान सामने आए। रामपुर में आज़म खान ने अयोध्या में कार सेवकों पर गोलियाँ चलाने के मुद्दे पर सपा प्रमुख मुलायम सिंह यादव के बयान पर सफ़ाई दी। उन्होंने कहा कि हमने हमेशा ये कहा है कि एक व्यक्ति भी अगर मारा जाता है तो उसका दुख होता है। जो हादसा हुआ था उसकी खुशी नहीं है, लेकिन वो कानून की ज़रूरत थी। मुलायम सिंह ने गोली नहीं चलाई थी। वहाँ मौजूद अधिकारियों ने जो निर्णय लिया था, उसके नतीजे में ऐसा हुआ था। मुलायम सिंह ने शनिवार को खुलेआम कहा था कि 16 लोगों की मौत की जगह अगर 30 कार सेवक भी मारे जाते तो कोई बात नहीं थी। आजमगढ़ पहुंचकर बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने आतंकवाद का मुद्दा उठाया। मुलायम सिंह यादव के चुनाव क्षेत्र में अपनी महारैली में उन्होंने कहा कि जब से बीजेपी की सरकार आई है, मुसलमानों को आतंकवाद के नाम पर शिकार बनाया जा रहा है और लव जिहाद और गोरक्षा के नाम पर उन पर जुल्म हो रहा है। मायावती ने हर हफ़्ते एक महारैली करने का सिलसिला शुरू किया है। आजमगढ़ में इस सिलसिले की दूसरी रैली है। मायावती जिस इलाके में जनसभा कर रही थी, वहाँ तकरीबन हर चौथा शख्स मुसलमान है और अपने ज़िले में दहशतगर्दी का टैग लगने से नाराज़ है। अमित मिश्रा और रविचंद्रन अश्विन के फिरकी के जादू से भारत ने दूसरे टी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में रविवार को वेस्टइंडीज को 143 रन पर ढेर कर दिया, लेकिन बारिश के कारण मैच रद्द हो गया, जिसे कैरेबियाई टीम ने दो मैचों की श्रृंखला एक शून्य से जीत ली। तकनीकी कारणों से मैच 40 मिनट देर से शुरू हुआ था। भारतीय बारी में जब सिर्फ़ दो ओवर हुए थे और टीम ने वेस्टइंडीज के 144 रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए बिना विकेट खोए 15 रन बनाए लिए थे, तब बारिश आ गई और मैच दोबारा शुरू नहीं हो सका। रोहित शर्मा 10 जबकि अजिंक्य रहाणे चार रन बनाकर खेल रहे थे। इस तरह मैच का परिणाम नहीं निकलने में मैच की शुरुआत में विलंब की अहम भूमिका रही और भारत को श्रृंखला गंवानी पड़ी। इसी मैदान पर कल पहले टी में भारत एक रन से हार गया था। इस न्यूज़ बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही Metro TV से। नमस्कार।